मेरी एच आई वी कम्युनिटी मानना है कि जो भी नॉलेज आपके पास है, अगर आप वो बांटते हो तो वो बढ़ती है। तो अपनी नॉलेज बढ़ाने के लिए एक बार फिर आपके साथ जुड़ रही हूँ। आज मैं आपसे ये बात करना चाहती हूँ कि जब हमारा ट्रीटमेंट शुरू होता है तो हम क्या एक्सपेक्ट करते हैं और कब हमें ये सतर्क हो जाना चाहिए कि शायद हमारा ट्रीटमेंट पूरी तरह से असर नहीं कर रहा। जब हमारा ट्रीटमेंट स्टार्ट होता है तो फर्स्ट सिक्स मंथ्स के बीच में कुछ आ, हमें रिस्पॉन्स मिलने चाहिए, यानी जो एक्सपेक्टेड रिस्पॉन्स हमारा रहता है उसमें पहला है वेट गेन, यानी कि हमारे जो पेशेंट्स आते हैं यूजुअली वो वेट लॉस उनका हुआ होता है, तो हमारा सबसे पहला ये रहता है कि उनका अगर वेट गेन हो रहा है तो ये हमारे लिए एक अच्छा साइन है। सेकंड हमारा रहता है कि एक जनरल वेलबींग की उनमें फीलिंग आती है, जैसे एच आई वी के साथ थोड़ा माइल्जिया, फटीग, फीवर और कुछ अपॉर्चुनिस्टिक इन्फेक्शंस या वैसे जनरल इन्फेक्शंस उनको रहती हैं, वो कम हो जाती हैं और वो अपने आप को थोड़ा सेहतमंद महसूस करते हैं। तो वेट गेन और जनरल वेलबींग। और उसके बाद एक थर्ड है कि सी डी फोर बढ़ने लगता है। कितना बढ़ता है? सी डी फोर एक्सपेक्टेड है कि छः महीने अगर आप ढंग से रेगुलर अच्छी तरह एडहेरेंस से बिना गैप डाले या टी लेंगे तो आपका छः महीने में पचास तक सी डी फोर बढ़ना चाहिए और एक साल में पचास से सौ तक आपका सी डी फोर बढ़ना चाहिए। अगर इतना सी डी फोर आपका बढ़ रहा है तो इसका मतलब है कि हमने बिल्कुल सही दिशा में कदम रखा और हमारी दवाइयाँ बहुत अच्छे से एक्ट कर रही हैं। और छः महीने बाद हमारा जो वायरल लोड है वो टी एन डी आना चाहिए, यानी टारगेट नॉट डिटेक्टेड, यानी आपके खून में वो वायरस जो है वो नहीं दिख पा रहा या बहुत लो लिमिट है, हज़ार से कम है। तो अगर ये चार चीज़ें हमें मिल जाती हैं तो हमारा जो ट्रीटमेंट है वो बहुत अच्छा जा रहा है। अब कब हम बोलेंगे कि हमें ट्रीटमेंट में कुछ दिक्कत आ रही है या हमें एक सतर्कता की ज़रूरत है? जब हमारा सी डी फोर नहीं बढ़ रहा, जब हमारा वायरल लोड एक हज़ार से ज़्यादा है, जब हमें कोई मेन ओ आई अपॉर्चुनिस्टिक इन्फेक्शन या स्टेज थ्री या स्टेज फोर की कोई इलनेस आ जाती है, जैसे हमें डिसेमिनेटेड टीबी, पूरी बॉडी में टीबी फैली हुई है या दिमाग की टीबी हो रही है या किसी तरह का कैंसर हो रहा है या कोई पीसीपी निमोनिया या कुछ ऐसी इन्फेक्शंस जो स्टेज थ्री और स्टेज फोर में आ रही हैं, बार बार से निमोनिया हो रहा है, ऐसा कुछ आ रहा है तो हमें ये सतर्क हो जाना चाहिए कि हमारी जो दवाई है उसका प्रॉपर रिजल्ट हमें नहीं मिल रहा। दूसरा है हमारा progressive decline in C D four. हमारा सी डी फोर अगर स्टेबल भी रहता है तो हम थोड़े सतर्क हो जाते हैं कि बढ़ना चाहिए था। बट अगर वो डिक्रीज कर रहा है तो फिर ये डेफिनेटली एक कॉज ऑफ कंसर्न है कि हमें देखना चाहिए कि सी डी फोर क्यों डिक्लाइन कर रहा है। और अगर वायरल लोड इंक्रीज हो रहा है, जैसे कि हमने पहले भी डिस्कस किया था कि एक हज़ार कॉपीज पर एम एल, इतना ब्लड एक एम एल, उसमें एक हज़ार कॉपीज से ज़्यादा वायरल लोड हो जाएगा तो सतर्कता की ज़रूरत है, समझ जाना चाहिए कि फेलियर की तरफ जा रहा है। और ये सब चीज़ें हैं जिन पे हमें बिल्कुल एक्टिव हो जाना चाहिए और देखना चाहिए कि कहीं फेलियर तो नहीं हो रहा। हम फेलियर की बात क्यों कर रहे हैं? जब हमारे पास कोई पेशेंट आता है, जो भी ट्रीटमेंट हम उसका शुरू करेंगे वो उस पेशेंट की फर्स्ट लाइन होगी। मैं अपने पेशेंट्स को यूजुअली इस तरह बताती हूँ कि तीन सीढ़ियाँ हैं, इन तीन सीढ़ियों पे हमें अपनी पूरी ज़िंदगी निकालनी। पहली सीढ़ी फर्स्ट लाइन, दूसरी सीढ़ी सेकंड लाइन और तीसरी सीढ़ी थर्ड लाइन। फर्स्ट लाइन मतलब जो हमने सबसे शुरू, सबसे पहले में शुरू किया, अगर वो फेल हो जाता है, फेलियर के क्राइटेरिया मैं आपको अभी बताऊंगी, तो हम दूसरी सीढ़ी पे चढ़ते हैं और सेकंड लाइन की मेडिसिन स्टार्ट करते हैं। वही क्राइटेरिया सेकंड लाइन में लगते हैं। अगर सेकंड लाइन की मेडिसिन फेल हो जाती है तो हम लोग थर्ड लाइन पे। थर्ड लाइन के अभी बहुत ज़्यादा फेलियर के केसेस नहीं आए हैं, बट जो थर्ड लाइन के फेलियर के केसेस आते हैं उनको सैल्वेज थेरेपी दी जाती है, यानी कि उनकी ड्रग सेंसिटिविटी टेस्टिंग, उनकी टेस्टिंग कराई जाती है कि उनकी बॉडी पे जो वायरस है उनमें कौन कौन सी दवाइयाँ असर करेंगी और उस हिसाब से उनको फिर सैल्वेज थेरेपी दी जाती है। तो अगर फर्स्ट लाइन की बात करेंगे तो हमने टीएलडी डिस्कस किया है कि फिक्स्ड ड्रग कॉम्बिनेशन है, ज़्यादातर पेशेंट्स को टीएलडी चल रही है, हालांकि कुछ और दवाइयाँ भी हैं जो आने वाले वीडियोस में आपसे बात करूंगी। अब अगर किसी की फर्स्ट लाइन चल रही है और छः महीने बाद हमने उसका टेस्ट किया तो हम तीन तरह के फेलियर उसमें देखते हैं। एक होता है क्लिनिकल फेलियर और एक होता है इम्यूनोलॉजिकल फेलियर और एक वायरोलॉजिकल फेलियर। क्लिनिकल फेलियर मतलब दवा शुरू करने के बावजूद, पेशेंट के ढंग से दवा लेने के बावजूद, पेशेंट का कोई मेडिसिन में गैप ना डालने के बावजूद पेशेंट क्लिनिकली डिटीरियोरेट कर रहा है। क्लिनिकली डिटीरियोरेशन का मतलब उसमें और इन्फेक्शंस आ रही हैं, उसकी हेल्थ नीचे जा रही है, उसका वेट गेन होने की बजाय रादर लॉस हो रहा है, वो बीमार रहता है, तो वो क्लिनिकली फेल हो रहा है, दवाइयाँ उस पर असर नहीं कर रही। दूसरी बात हम करेंगे इम्यूनोलॉजिकल फेलियर। इम्यूनोलॉजिकल फेलियर जो है उसमें हम सी डी फोर देखते हैं। अगर किसी पेशेंट का सी डी फोर ढाई सौ से कम है या परसिस्टेंटली सौ से कम है, यानी किसी पेशेंट का हमने ट्रीटमेंट स्टार्ट किया है, और ये ज़रूरी नहीं है कि फेलियर हम सात छः महीने बाद, मतलब छः महीने बाद फेलियर आने के चांसेस वैसे बहुत कम होते हैं एडहेरेंट पेशेंट्स में। कई सालों बाद फेलियर आ सकता है, जैसे किसी में आठ साल या दस साल या पंद्रह साल की थेरेपी के बाद भी उसमें फेलियर आ सकता है। तो उस स्टेज पे हमें ये होता है कि अगर किसी का सी डी फोर ढाई सौ से नीचे जा रहा है या फिर लगातार उसका जो परसिस्टेंट हंड्रेड से नीचे है, परसिस्टेंट हंड्रेड से नीचे का मतलब जैसे कोई पेशेंट हमारे पास आता है जिसका C D four seventy five है और हमने ए आर टी स्टार्ट कर दी, अब हमने छः महीने बाद कराया तो उसका एट्टी हो गया, इसको हम इम्प्रूवमेंट नहीं ना मानेंगे कि सिर्फ पाँच सी डी फोर सेल्स बढ़े। अब उसका फिर से छः महीने बाद यानी एक साल पे कराया तो नाइन्टी हो गया, तो इसको हम बोलेंगे persistent less than hundred for one year almost, है ना। तो उस केस को हम फेलियर में मानेंगे। एक तो उसका सी डी फोर ढाई सौ से नीचे चला गया और एक उसका परसिस्टेंट लेस देन हंड्रेड हो गया। एक और क्राइटेरिया होता है कि परसिस्टेंटली फॉलिंग। पहले हम एक क्राइटेरिया लेते थे less than half of the highest. Half of the highest मतलब किसी का दो सौ पे शुरू किया और उसका दो साल बाद आठ सौ पे चला गया। सपोज करो उसका फिर दो, दो महीने, छह महीने बाद या साल बाद चार सौ से नीचे आया तो फेलियर। वो क्राइटेरिया अब, अब लेटेस्ट गाइडलाइंस में नहीं है। लेटेस्ट गाइडलाइंस में दो ही क्राइटेरिया हैं, या तो उसका सी डी फोर ढाई सौ से नीचे जाए और या उसका C D four persistent hundred से कम रहे कम से कम एक साल तक। तो क्लिनिकल फेलियर में बीमारियां आ गई और इम्यूनोलॉजिकल फेलियर में सी डी फोर नीचे जा रहा है। अब हम बात करेंगे वायरोलॉजिकल फेलियर। वायरोलॉजिकल फेलियर की बात मैं आपसे पहले भी कर चुकी हूँ। अगर किसी पेशेंट का वायरल लोड छह महीने पे एक हजार से ज्यादा आता है तो हम लोग उसकी तीन महीने की स्टेप अप काउंसलिंग करते हैं, जिसमें हम उसको डाइट का बताते हैं, उसके एडहेरेंस का चेक रखते हैं, मेजर्स लेते हैं ताकि उसकी एडहेरेंस खराब ना हो, उसकी एक भी पिल मिस ना हो। उसके बाद हम तीन महीने बाद उसका वायरल लोड रिपीट करते हैं। सपोज करो इतना कुछ करने के बाद, अच्छी एडहेरेंस के बाद, अच्छी डाइट के बाद उसका तीन महीने बाद फिर वायरल लोड हाई आ गया, तो इसका मतलब है कि वो फेलियर में चला गया। अब जब हमारे पास फेलियर कंफर्म हो जाती है तो हम उस पेशेंट की थेरेपी चेंज कर देते हैं। यही क्राइटेरिया जो clinical, immunological, C D four और वायरल लोड के तीन क्राइटेरिया मैं आपको बता रही हूँ, यही फर्स्ट लाइन फेलियर में देखे जाते हैं और यही सेकंड लाइन फेलियर में देखे जाते हैं। तो अगर फर्स्ट लाइन फेलियर हुआ तो हम सेकंड लाइन पे जाएंगे और सेकंड लाइन फेलियर है तो थर्ड लाइन में जाएंगे। सेकंड और थर्ड लाइन हर सेंटर में स्टार्ट नहीं की जाती। ए आर टी प्लस में और सी ओ ईज में हम लोग सेकंड लाइन स्टार्ट कर सकते हैं और थर्ड लाइन सिर्फ सेंटर ऑफ एक्सेलेंस में, ए आर टी प्लस में भी नहीं।
इसलिए ये हमें ध्यान रखना चाहिए, विजिलेंट रहना चाहिए। जैसे मैं पेशेंट्स को बताती हूँ कि आपका सी डी फोर क्यों करवाते हैं, वो कितना होना चाहिए, वायरल लोड कितना होना चाहिए, तो ये आपको पता होना चाहिए अगर आप कभी फेलियर की तरफ गए हो। हमें कोशिश करनी चाहिए कि जो तीन महीने वाला, तीन महीने बाद वाला वायरल लोड है हम उसको इम्प्रूव करें। हम अच्छी डाइट लें, रेगुलर एक्सरसाइज करें, मेडिटेट करें, मेडिसिन अच्छे से लें, हेल्दी लाइफस्टाइल लें और तीन महीने वाला बाद वाला वायरल लोड इम्प्रूव हो जाए और हम लोग फेलियर से निकल जाएं, ताकि हमारी जो भी लाइन ऑफ थेरेपी है जितनी लंबी चल सकती है उतनी चलाएं। हमें बहुत जल्दी मेडिसिन चेंज नहीं करनी, क्योंकि जितनी हमारे पास मेडिसिन हैं ये हमें पूरी ज़िंदगी पेशेंट को देनी है, तो हमें रैशनल यूज़ करना है मेडिसिन का। इसलिए हमें कोशिश करनी चाहिए जितने भी पेशेंट्स हैं उनको पता होना चाहिए फेलियर किसको कहते हैं, ट्रीटमेंट फेल कब होता है और हमें उसको प्रिवेंट करने के लिए क्या करना चाहिए। अगर आप सत्तर अस्सी साल जीते हैं तो हमें इन दवाइयों पे सत्तर अस्सी साल काटने हैं। उसके लिए ये ज़रूरी है कि एक दवाई, एक थेरेपी जितनी लंबी चले उतना अच्छा है। तो stay educated, stay aware, take care of your health, जानकार रहिए ताकि हम इस बीमारी से लड़ सकें। <laughs> भगवान आपकी सौ साल की उम्र करे। स्तम जीवम श्रद्धा। Let's fight together. Bye.